26 जन्वरी 1950 एक एतिवास एक दिन भारत का पहला गंटांत्र दिवर इस दिन दिल्ली में बहुत बड़े जश्न की तयारी थी पूरा देश ये जश्न देखने को आतो था दिल्ली से सके उतर प्रदेश हर्याना राजी सामार पंजाब के साथ कहीं सुबों के लोग रेल गाड दिल्ली की सबसे बड़ी जिस इमारत से कभी सबसे बड़ा अंग्रेजी अफसर निकलता था और जिसके कही मीटर दूर तक आम भारतियों को गुजरने तक ही इजादत नहीं थी आज उसी इमारत से राश्पती राज़ेंद प्रसाजी बाहर निकल गई थी कालियों की गड अपना सेरे लोगों के सामने जुकाते हाथ जोगते लेकिन जन समुग में अलग ही जोच था फिर बोद्रश्य सामने आया जिसका लोग बेसबरी से इज़ार कर रही सामराज जयवादी सत्का की शाना शौकत दिखाने वाली वो बगई जो ब्रिटिश वायस दाए की शाही नुसातिनों को बैठा कर दिली की सड़कों पर गुमाया जाता था वो बगई कभी जिसे देखकर भारतिय रोश नोगल पढ़ देते लेकिन आज वही बगई भारतियों के सामने थी और गोफ उसे देखकर मन्त मुग के बोगए खुद पर इतना इतरा रहे थे क्यूंकि अ आज 24 गंट अंत्र दिवस के दिन मैं आपको सुनाओंगी उस जर्ष्ण की कहानी जो 26 जनरी 1950 को देश की राजदाने दिली में मनाई साथ ही मैं बताऊंगी क्यासे बटवारे के दौरान वायसराय की शाही बगई पाकिस्तान की हाथों में जाते जाते बगई शिर्मात करते हैं 26 जनरी 1950 को हुए जश्ट निसी दिली का वायसराय हाउस जो कुछी घंटों के बाद राजपदी भवन कहलाने वाला था उसका दरबार हौल सजकर तयार था सरकार से जुड़े नेता और बड़े अधिकारियों को दस बज़े का न्योता पहुंच गया था कारेक्रम शिरू हुआ 10 बज़ कर 18 मिनट पर देश के आफ्रीक गवर्णर जनरल सी राजपदाचारी जी ने भारत के एक गंटन्त यानी रिपब्लिक कंट्री बनने की खुंचना इसके 6 मिनट बार दरबार हौल में राजेंद प्रसाज जी ने देश के पहले राष्ट पत के तौर पर शपत राजेंद प्रसाज जी के शपत लेते ही करीब साड़ी दस बज़ें 31 बंदुकों से 19 सनामी दी गई और इसके साथ ही दिल्ली में नहीं बल्कि पूरे देश में गंतांत्र दिवस का जर्शन शिरू हो गया उदर राश्पती भवन में गंतांत्र दिवस दर्चाइज के मुख अती थी इंडोनेश्या के पहले राज्पती सुकर्णोजी का स्वागत किया गया फिर दोपहर ढई भजेंद में भाक निकले राख्त लोगों की भीडून का सवागत कर रहें देखें लेकिन लोगों की तालियं तब भी नहीं रुक रहीति की पाइं एक बगी आती दिखाई थी ये थी ब्रीटिश वाय कि सोने और चानी से गड़ी मकमली गत्री वाली और शे ऑस्ट्रेलिया गुड़ों से खिच जाने वाली शाही बगी को देखते ही भीर में और ज्यादा उत्साहा बढ़ गया नारों का शोर और ज्यादा तीज हो गया कि भारत के पहले राजपती बंकी में बैठे और उन्तर कार्वा इर्विन स्टेडियम के रुप से जाना जाता है 1950 से लेकर 1904 तक गंट्रंत्र दिवस्ट परेड राजपत रोड पर नहीं बल्की इर्विन स्टेडियम कभी किंग्जबे कैम्प तो कभी रामली लह मैदान में आयुजित की जाती है राजपती जी का कार्मा कनाट फेस और उसके करीबी इलापों से गुज़रते हुए करीब कोने चार बजी इर्विन स्टेडियम पहुँचा 15,000 लोगों के सामने आदुने गंट्रंत्र के पहले राजपती ने तिरंगा फैरा पर परेड की सलामी थी उस दिन हुई परेड में सशस्त्र सेना के तीनों बलो ने पाटिसिपेग किया इसमें नौ सेना इंपेंट्री, कैविलरी रेजिमेंट, तर्विसेस रेजिमेंट के अलावा तेना के साथ बैंड भी शामिल थी अलाग के तब मोडर साइकल पर स्टंट करने की परंपरा नहीं थी और ना ही जहांकियों की परंपरा थी जिसकी जरिये देश के अलग अलग राचे अपनी अपनी विरासत और संस्कृति को प्रदेशित कर सकते बीटिंग रीट्रेट लोक निरत्ते और आतिश वाजी भी में ही गंटांत्र रदीवस के ज़श्म का हिस्सा बनी जून 1947 की बात है अंग्रेजों से भारत को मुक्ती मिलने की तारीख लगबख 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 आ ही थी ऐसे में भारतर पाकिस्तान के वी जल्द से जल्द बटवारा कराने की जिन्मितारी आकरी वायस्त्राइल ल मांट बेटन ने दिल्ली के हर आफिस में एक कैलेंडर चंग वाया जो यह बताता था कि 15 आगस्त आने में अब इतने दिन बाकि रहा थे भारत की तरफ से इस काम में हम पटेल और पाकिस्तान की तरफ से चौदरी महम्मद अली को लगाया थे इन दोनों को बटवारे से ले कि सामान से लेकर लगबग हर चीज के बटवारे पर बात बनी चुकी थी पारते सेना के बटवारे पर भी बात बन गई थी 25 लाग सेनिकों में दो तीहाई भारत के साथ और एक तीहाई पाकिस्तान के साथ चले जाए ऐसा तैयम हुआ था था अपना-पना मुल्क चुनने क अप्शन दे दिया कि लिकिन पुछ चीजें ऐसी की जिन पर बात नहीं बन बारे जी चाहते हुए जब कहीं बटवारा होता है तो आंकर बट सबस्क्राइब तो तुमें में बटासों को लेकर होगी राइट यहाँ भी कैसा ही हुआ इक्जाक्रिक पैसा कैसे बटेगा आर और डॉलर का वो कर्दा पॉन चुका है था जो ब्रीटिश रासन में देश पर चड़ा लैरी कॉलिंज की एक किताब डीडम एट मिड़नाइट की अनुछार यह समस्या इक्ति जादा उलग चुकी थी कि एचम पटेल और मौम्मद अली किसी समझाते पर नहीं पहुंच प पाकिस्तान को मिलेगा और भारत के उपर जो करजा है उसके अलावा ब्रीटिश वायसराय से जुड़ी शाही चीजों को बाटने में काफी माधा बच्चे की गए कई दिनों की बाट्रीट के बाद वायसराय की स्पेशल सुनहरी सफेद रेलगाडी महारत को मिली पार्तिय सेना के कमांडर इंचीफ और पाकिस्तान की गवर्नर की सभी निजिगाड़ियां पाकिस्तान की से में चैनल इस दोरान एक बेहत चर्चित विभाजन वायसराय के अस्तबल में हुआ वायसराय की सोने और चांदी से गड़ी पगवी आफित किसे मिली यह तैन नहीं हो पारा था काफी समय तक इस पर सोच विचार किया गया कोई हल नकलता ही नहीं का दोनों ही मुल्की से छोड़ने को राजी नहीं ते दोनों ही आदादी के बाद अपने अपने राज़ पती कि शाही सवारी बनाने को कुछ सुख थी जब कोई भी हल नहीं निकला मांट बैटन के नीजी सेंड मे अधिकारी लैटकिन पीटर होस ने एक सुझाब दिया बुली कि अभी ये फैंसला भाप्ती के बुर्टवरों से छोड़ देती हैं शिक्का उचाल कर टैंक कर लेंगे कि शाही बखली किसको मिली पाकिस्तान की कमांडर मेजर याकु भां और भारत की तरफ से कमांडर मेजर गोविंध सिंग जी को पुलाया गया चांडी का स्कका हवा में उचला गया गया गोविंध सिंग भी संग अपनी साइट बता दिश्का जब खनक्र हुआ के परश पर गिरा तो उसके उपर मूटा मूटा हुई इसदिए उन्ट आए अच्छा लगा होगा इस बच्छा लगई ज़्वें ज़रूर्ड लाइक कीज़ेया ज़ादा श्यर्द पिजिएका और चैनल को भी सब्सक्रीब कीज़ेका आज के इता ही मिलते हैं कि सिंड़े विजो में कि सिंड़े का फिस अपके ले बाबाइ एंजिक